सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के यानी कि 15 फरवरी के इंपॉर्टेंट Current Affairs को। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं, हाल ही में भारत की पहली एसी डबल डेकर बस का उद्घाटन ये कहां पे किया गया? तो आंसर होगा मुंबई में। तो अभी Brihanmumbai electric supply and transport undertaking ने मुंबई में देश की पहली electric AC double decker bus का उद्घाटन किया है। इस बस की कैपेसिटी है 73 लोगों की, इसमें एक साथ बैठ सकते हैं 73 लोग। और इसमें जो किराया वसूला जाएगा 5 किलोमीटर की दूरी पे छः रुपये वसूला जाएगा। इसमें सीसीटीवी कैमरे लगे हुए हैं, ऑटोमेटिक डोर्स हैं, अपने आप खुलते बंद हो जाते हैं। और ये चार्ज होने में 80 मिनट का वक्त लेती है फुल चार्ज होने में। तो याद रखना, भारत की पहली एसी डबल डेकर बस, इसका उद्घाटन किया गया मुंबई में। अच्छा, आपको याद होगा उड़ीसा की जो मो बस सेवा है उसको अभी प्रतिष्ठित संयुक्त राष्ट्र लोक सेवा पुरस्कार मिला था। अच्छा, नारी को नमन योजना कहाँ की है? ये हिमाचल प्रदेश की है। इसमें क्या होता है, इसमें महिलाओं को बसों में 50% की छूट दी गई दी गई। अच्छा, वैसे अभी महाराष्ट्र के नए राज्यपाल कौन बन गए? तो आंसर होगा रमेश बेस बन गए। और अगर आप में से कोई इस वीडियो को वेरी फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो आपको बता दूं, अभी 13 नए राज्यों के राज्यपाल बने हैं। तो आपके आने वाले एग्जाम में यहां से डेफिनेटली एक प्रश्न समझो आएगा ही आएगा। और इसके लिए एक छोटा सा ट्रिकी वीडियो मैंने बना दिया है और मैं गारंटी ले रहा हूं उस वीडियो को देखने मात्र से आपको ये सारे नाम याद हो जाएंगे। उसी वीडियो में मैंने आपका टेस्ट भी ले लिया ताकि आप खुद से कंफर्म कर लो कि ये नाम आपको याद हुए हैं कि नहीं हुए। और अगर आपको नाम याद होते हैं उसके बाद ही आप वीडियो को लाइक और शेयर करना, वरना मत करना। तो वो वीडियो देख लेना। अच्छा, यहाँ पे हम बात कर रहे हैं भारत की पहली, तो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको रिवाइज करा देता हूँ, जो भी चीजें भारत में पहली बार हुई या विश्व में पहली बार हुई। तो जैसे कि अगर हम बात करें कि भारत अपनी पहली अपशिष्ट से हाइड्रोजन परियोजना कहां पे स्थापित करेगा, तो आंसर होगा पुणे में। और बताओ भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो ये किस शहर में चालू की जाएगी, तो आंसर होगा कोलकाता में। कोलकाता मेट्रो हुगली नदी के नीचे चलेगी। और अगर पूछे कि हाइड्रोजन संचार ट्रेन शुरू करने वाला एशिया का पहला और दुनिया का दूसरा देश कौन सा बना, तो आंसर होगा चाइना। और अगर पूछे अभी किसने कवास सूरत में भारत का पहला ग्रीन हाइड्रोजन ब्लेंडिंग ऑपरेशन शुरू किया, तो आंसर होगा NTPC ने। और आप जानते हो दुनिया के भी सबसे लंबी नदी क्रूज सेवा शुरू हुई है वाराणसी और किसके बीच, डिब्रूगढ़ के बीच। असम में है डिब्रूगढ़। उस क्रूज का नाम गंगा विलास है और ये यात्रा कितनी लंबी रही, 3200 किलोमीटर। और बताओ विश्व का पहला ताड़ के पत्तों का पांडुलिपि संग्रहालय कहाँ पे शुरू हुआ, केरल में। चलो बताओ देश का पहला पूरी तरह से डिजिटल बैंकिंग वाला राज्य कौन सा बन गया, केरल बन गया। और अगर पूछे कि 2024 में देश का पहला कोयला गैसीकरण आधारित तलचर उर्वरक संयंत्र ये किस राज्य में शुरू होगा, उड़ीसा में। और ऑनलाइन गेमिंग के लिए भारत का पहला उत्कृष्टता केंद्र एक्सीलेंस सेंटर कहाँ पे स्थापित किया जाएगा, मेघालय में। और अभी दुनिया की पहली पूरी तरह से डिजिटल पार्टी कौन सी बन गई, तो आंसर होगा बीजेपी। चलो बताओ देश का पहला अभी संविधान जिला कौन सा बन गया, तो आंसर होगा कोल्लम।
केरल का है ये कोल्लम जिला। तो ये सारे आपके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, जो भी चीज़ें हमारे देश में पहली बार होने वाली है या होगी। और वैसे इनसे संबंधित अगर आप क्विज भी लगाना चाहते हो तो वो भी आपको मिल जाएगी आपके CRACK EXAM Application पे, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। अगला प्रश्न देखते हैं। चलिए फिर बताइए, पापनाश मंदिर ये किस राज्य में स्थित है? तो आंसर होगा कर्नाटक में। एक्चुअली में अभी प्रसाद योजना के तहत कर्नाटक के चार तीर्थ केंद्रों का चयन किया गया है। पहले तो प्रसाद योजना में प्रसाद का मतलब क्या हो गया? Pilgrimage rejuvenation and spiritual heritage drive. अब आप कहोगे कि ये चार मंदिर कौन से हैं और इस योजना का उद्देश्य क्या है? तो पहले उन चार मंदिरों की बात करते हैं। एक तो है भाई चारों कर्नाटक में है। एक तो कर्नाटक के मैसूर का चामुंडेश्वरी मंदिर है, एक कर्नाटक के उडुपी जिले में श्री माधव वन है, एक बीदर जिले में ये पापनाश मंदिर हो गया, और एक बेलगावी जिले के सोंदत्ती में श्री रेणुका यल्लम्मा मंदिर है। तो इन चारों को इस योजना के तहत चुना गया है। प्रसाद योजना की बात करें अब, इसकी शुरुआत कब होती है? 2014-15 में इसकी शुरुआत होती है। ये योजना पर्यटन मंत्रालय के अंतर्गत आती है और इस योजना का मुख्य उद्देश्य एक लाइन में याद रखो, हमारे जितने भी तीर्थ और विरासत स्थल है उनका कायाकल्प करना। अच्छा, यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट मंदिर हैं, उनका मैं आपको रिवीजन कराता हूँ, वो आप ध्यान रखना। और ये मंदिर कई बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसलिए खास तौर पे उन्हीं मंदिर का मैं आपको रिवीजन करा रहा हूँ। जैसे कि विरूपाक्ष मंदिर पूछा जाता है, कर्नाटक में है, कर्नाटक में ही विट्ठल मंदिर आपको मिलेगा। और अभी ये पापनाश मंदिर मैंने आपको बताया, ये भी इंपॉर्टेंट हो गया। एक मीनाक्षी मंदिर तमिलनाडु के मदुरै में मिलेगा। तमिलनाडु से और भी इंपॉर्टेंट मंदिर हो जाते हैं, जैसे कि रामनाथ स्वामी मंदिर हो गया, रंगनाथ स्वामी मंदिर हो गया, और तमिलनाडु के तंजावुर में ही मिलेगा बृहदेश्वर मंदिर भी। वेंकटेश्वर मंदिर ये आपको आंध्र प्रदेश में मिलेगा। काशी विश्वनाथ मंदिर आपको मिलेगा वाराणसी में, और सोमनाथ मंदिर ये आपको गुजरात में मिलेगा, गुजरात में ही द्वारकाधीश मंदिर भी है। अच्छा, बद्रीनाथ मंदिर आपको उत्तराखंड में मिलेगा, उत्तराखंड में ही आपको केदारनाथ मंदिर मिलेगा, यमुनोत्री मंदिर और गंगोत्री मंदिर भी आपको मिलेगा। कोणार्क सूर्य मंदिर आप जानते हो उड़ीसा में मिलेगा, और जगन्नाथ मंदिर हो गया या फिर लिंगराज मंदिर हो गया, ये भी आपको उड़ीसा में मिलेगा। पद्मनाभ स्वामी मंदिर की बात करोगे केरल में मिलेगा। महाबोधि मंदिर हो गया, ये आपको बिहार में मिलेगा। एक कामाख्या देवी मंदिर हो गया, ये आपको असम में मिलेगा। और एक रामप्पा मंदिर और याद रख लो आप, वो आपको तेलंगाना में मिलेगा, जो कि अभी थर्टी नाइन्थ नंबर की वर्ल्ड हेरिटेज साइट बना था हमारा। और गाइज अगर सेशन अच्छा लगे, मेरी मेहनत अच्छी लगती है, तो प्लीज़ वीडियो को आप सपोर्ट ज़रूर करना। सपोर्ट कैसे कर सकते हैं? कोई पैसे नहीं मांग रहा हूँ आपसे किसी PDF के, किसी क्विज के, जिस तरह से और बड़े-बड़े चैनल्स मांगते हैं। बस इतना सा चाहता हूँ कि जो भी आपके स्टडी ग्रुप हो गए, जो भी आपके कनेक्टेड फ्रेंड्स हो गए, तो प्लीज़ उनके साथ वीडियो को शेयर ज़रूर कर देना। इसमें आपका कोई पैसा नहीं लग रहा, लेकिन अगर आप इसे शेयर करते हो, व्यूज़ बढ़ते हैं, तो ऑटोमेटिकली मेरा मोटिवेशन बढ़ेगा।
आपके लिए काम करने में मुझे मजा आएगा। आपके लिए जानकारी इकट्ठी करना, नई नई जानकारी और रिलेट करके आपको जानकारी देना, आपके लिए क्विज तैयार करना, ट्रिक बनाना, तो एक मोटिवेशन, एक किक मिलती है कहाँ से? जब आपका कंटेंट लोग पसंद करते हैं, और लोग तभी पसंद करेंगे जब आप उन तक ये पहुंचाएंगे। इसीलिए मैं आप लोगों से बोलता हूँ इसे शेयर करना, और लाइक नहीं करा तो अभी लाइक कर देना, लास्ट तक भूल जाओगे वरना। अभी बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, भारत का पहला राष्ट्रीय मेट्रो रेल ज्ञान केंद्र ये किस शहर में बनाया जाएगा? तो आंसर होगा दिल्ली में। तो भारत का पहला राष्ट्रीय मेट्रो रेल ज्ञान केंद्र ये दिल्ली में बनाया जाएगा और इसके डिजाइन और निर्माण का ठेका ये दिया गया है जी ए इंफ्रा प्राइवेट लिमिटेड को। इसे दिल्ली में विश्वविद्यालय मेट्रो स्टेशन पे बनाया जाएगा। और ये जो national metro rail knowledge centre है ये मेट्रो रेल प्रोफेशनल को वर्ल्ड क्लास ट्रेनिंग देगा और डेवलपमेंट के यानी कि विकास के नए अवसर देगा। अच्छा, मेट्रो से एक इंपॉर्टेंट प्रश्न तो आपको याद ही थी कि भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो ये होगी कोलकाता मेट्रो, हुगली नदी के नीचे चलेगी। अगर पूछा जाए कि जल मेट्रो परियोजना वाला भारत का पहला शहर कौन सा बना, तो फिर आंसर होगा कोच्चि शहर। कोच्चि ये केरल में है। अच्छा, मेट्रो मैन ऑफ इंडिया किन्हें कहा जाता है? ई श्रीधरन को। और अगर दुनिया का सबसे लंबी मेट्रो लाइन कहाँ पे शुरू हुई पूछें तो चाइना में। और भारत में बात करोगे तो हैदराबाद मेट्रो ये बना था भारत का दूसरा सबसे बड़ा मेट्रो नेटवर्क, पहला दिल्ली मेट्रो है। अच्छा, वंदे मेट्रो की भी बात कर लो, अभी दिसंबर 2023 तक भारत की पहली हाइड्रोजन ट्रेन संचालित होगी जिसका नाम रखा है वंदे मेट्रो। और टारगेट क्या रखा है हमारी सरकार ने? 2030 तक इस तरह की 35 हाइड्रोजन ट्रेन डेवलप करना है जिसका निर्माण भारत में ही होगा। तो ये आप जरूर याद रखना। बढ़ते आगे। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में किस देश के पूर्व कप्तान इयन मॉर्गन ने क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से संन्यास ले लिया? तो आंसर होगा इंग्लैंड। तो इंग्लैंड क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान रहे इयन मॉर्गन ने अभी क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से संन्यास लेने की घोषणा कर दी। आपको बता दूं, इयन मॉर्गन ने 2019 में वनडे वर्ल्ड कप की कप्तानी की थी और अपनी टीम को खिताब भी जिताया था, और वे इंग्लैंड के लिए वनडे वर्ल्ड कप जीतने वाले पहले कप्तान भी बने थे। अच्छा, इसी तरह से आपसे पूछें, अभी एरोन फिंच ने भी संन्यास की घोषणा कर दी, वो किस टीम के? ऑस्ट्रेलिया। पाकिस्तान के कामरान अकरम ने भी और पाकिस्तान के कामरान अकरम ने भी अभी सभी फॉर्मेट से संन्यास की घोषणा कर दी थी। और साउथ अफ्रीका के हाशिम अमला ने संन्यास लेने की घोषणा कर दी। उससे पहले आयरलैंड के केविन ओब्रायन ने कहा कि वो संन्यास ले रहे हैं। और इंग्लैंड से दो प्लेयर और याद रखना, एक तो बेन स्टोक्स, अभी men's test cricketer of the year 2022 का अवार्ड मिला मिला उन्हें। और इंग्लैंड की एक फीमेल क्रिकेटर है नेट साइवर, महिला क्रिकेटर ऑफ द ईयर उन्हें चुना गया। और महिला one day international cricketer of the year भी चुना गया नेट साइवर को। और राचेल हेहो फ्लिंट ट्रॉफी भी मिली है नेट साइवर को। अब आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताओ कि अभी सर गारफील्ड सोबर्स ट्रॉफी ये किसे मिली है। हम बढ़ते हैं आगे।
चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में Institute of Chartered Accounts of India के नए अध्यक्ष कौन बन गए? तो आंसर होगा अनिकेत सुनील तलाटी। तो अभी अनिकेत सुनील तलाटी ये Institute of Chartered Accounts of India के अध्यक्ष बन गए हैं। अच्छा, इसी से मिलता जुलता नाम है अनिल कुमार लाहोटी। देखो मिलता जुलता है ना नाम, वो तलाटी है, ये लाहोटी है, वो अनिकेत है, ये अनिल है। ये भी रेलवे बोर्ड के नए चेयरमैन और सीईओ बने थे। और मेघना अहलावत ये table tennis federation of India की पहली महिला अध्यक्ष बनी। गंजी कमला वे राव की बात करें, Food Safety and Standard Authority of India के सीईओ बने। बाकी आप जानते हो नेशनल चार्टर्ड अकाउंटेंट्स डे हम कब मनाते हैं? एक जुलाई को मनाते हैं, ध्यान रखना। बढ़ते आगे। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में सुभाष चंद्रन ने किस उपन्यास के लिए केरल का अकबर कक्कटिल पुरस्कार जीता? तो आंसर होगा समुद्रशिला। तो प्रसिद्ध मलयालम लेखक हैं सुभाष चंद्रन, जिन्होंने अपने उपन्यास समुद्रशिला के लिए अकबर कक्कटिल पुरस्कार जीता है। ये जो अकबर कक्कटिल है ये केरल राज्य के भीतर भारतीय लघु कथा लेखक थे और उन्हें दो बार केरल साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिला था और उन्हीं के नाम पे ये पुरस्कार दिया जाता है जो इस बार मिला है सुभाष चंद्रन को उनके उपन्यास समुद्रशिला के लिए। अच्छा, इसी तरह से लेखिका है एक राखी कपूर और उनकी बुक है नाउ यू ब्रीथ, जिसने अभी गोल्डन बुक अवार्ड 2023 जीता था। तुमड़ी के शब्द याद आया, ये कविता संग्रह है बद्री नारायण का, जिन्होंने अभी हिंदी का साहित्य अकादमी पुरस्कार जीता। और अंग्रेजी का जीता था अनुराधा रॉय ने उनके novel All the Lives We Never Lived के लिए। और रेत की समाधि ये उपन्यास है गीतांजलि श्री का, जिसका ट्रांसलेशन किया था डेजी रॉकवेल ने और उसका नाम रख दिया टॉम्ब ऑफ सैंड, जिसके लिए इन दोनों को इंटरनेशनल बुकर प्राइज मिला था 2022 का। ये याद रखना। बढ़ते आगे। चलिए बताइए, अभी हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय मिर्गी दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 13 फरवरी को। तो ये इंग्लिश में बोलेंगे इंटरनेशनल एपिलेप्सी डे। ये हर साल फरवरी के दूसरे सोमवार को मनाया जाता है। तो इस बार हमने ये 13 फरवरी को मनाया। मिर्गी ये एक तांत्रिक विकार है जो मस्तिष्क की गतिविधि को प्रभावित करता है। कई बार प्रश्न इस तरह से भी पूछ लिया जा सकता है कि किस अंग को प्रभावित करता है, तो मस्तिष्क को ये प्रभावित करता है। अच्छा, फरवरी में कौन कौन से डे मनाए हमने? एक तो 2 फरवरी को वर्ल्ड वेटलैंड डे होता है, 4 फरवरी को वर्ल्ड कैंसर डे था, 4 फरवरी को ही अंतर्राष्ट्रीय मानव बंधुत्व दिवस मनाया, 7 फरवरी को सेफर इंटरनेट डे मनाया, 10 फरवरी को वर्ल्ड पल्सेस डे मनाया। बाकी 11 फरवरी को विश्व यूनानी दिवस मनाया था और 11 फरवरी को ही अंतर्राष्ट्रीय महिला वैज्ञानिक दिवस होता है। 12 फरवरी को राष्ट्रीय उत्पादकता दिवस मनाया, 13 फरवरी को वर्ल्ड रेडियो डे मनाया और 13 फरवरी को ही नेशनल वुमेन्स डे मनाया था। और अभी 13 फरवरी को हमने ये राष्ट्रीय मिर्गी दिवस भी मनाया, ये भी ध्यान रखना। बढ़ते आगे।
चलिए फिर बताइए, अभी फरवरी 2023 में India international sea food show का तेईसवां संस्करण ये किस शहर में आयोजित किया गया? तो आंसर होगा कोलकाता में। तो India international sea food show का ये तेईसवां संस्करण है जो अभी 15 से लेकर 17 फरवरी 2023 तक हुआ। कहाँ पे? कोलकाता में। और इस शो में देश में सी फूड क्षेत्र की जबरदस्त प्रगति को प्रदर्शित किया गया। सी फूड तो मतलब समझ रहे हो ना, जैसे कि मछली हो गया, झींगा हो गया, जिन्हें लोग खाते हैं, जो नॉन वेजिटेरियन लोग होते हैं उनके लिए ये फूड है, सी फूड इसे ही कहा जाता है। अच्छा, इससे पहले बाईसवां संस्करण कहाँ पे हुआ था? कोच्चि केरल में हुआ था, वो 2020 में हुआ था। और अब ये तेईसवां है जो कि कोलकाता में हो रहा है, ये इंपॉर्टेंट है, याद रखना। बाकी अगर समुद्री उत्पाद निर्यात विकास प्राधिकरण की बात करेंगे, जिसकी स्थापना होती है 1972 में, इसका मुख्यालय आपको मिलेगा कोच्चि में ही और इसके अध्यक्ष हैं के एस श्रीनिवास। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूं कि पूर्वोत्तर का पहला फिश म्यूजियम कहां पे कहां पे बनेगा, तो आंसर करना अरुणाचल प्रदेश में। अगर मैं आपसे पूछूं कि भारत का पहला ए फिश मार्केट Application ये किसने लॉन्च किया था? असम ने, और उसका नाम है फिश वाले। वैसे एक नेशनल फिश फार्मर डे भी होता है, वो हम 10 जुलाई को मनाते हैं। आपको पता है अभी मीठे पानी की सबसे बड़ी मछली कहाँ पे खोजी गई थी? कंबोडिया में। कंबोडिया में एक मेकोंग नदी है, वहां पे वो एक स्टिंगरे मछली थी। वैसे अभी सिक्किम की State फिश ये बनी है केटली, याद रखना। और कोलकाता से एक प्रश्न मैं आपसे और पूछूंगा, अभी फरवरी की बात है, 46 नंबर का इंटरनेशनल कोलकाता बुक फेयर का आयोजन हुआ था अभी, जिसमें थीम देश कौन सा रहा था? तो आंसर होगा स्पेन। ये आप याद रखना। बढ़ते हैं आगे। चलिए बताइए, कौन सा देश 2023 के अंत में अंतरिक्ष मिशन के लिए अपनी पहली महिला अंतरिक्ष यात्री भेजेगा? तो आंसर होगा सऊदी अरब। तो सऊदी अरब 2023 के अंत में अपनी पहली महिला अंतरिक्ष यात्री को अंतरिक्ष में भेजेगा और इनका नाम क्या है? रेयना बरनावी। इनके साथ एक पुरुष अंतरिक्ष यात्री भी जाएंगे, उनका नाम है अली अल करनी। और ये जिस मिशन में जाएंगे, जिस अंतरिक्ष मिशन में जाएंगे, उस मिशन का नाम है ए एक्स टू अंतरिक्ष मिशन। सऊदी अरब से अभी दो प्रश्न हम लोगों ने पढ़े थे, आपको याद होगा। एक तो 2027 में A F C Asian cup का आयोजन सऊदी अरब में होगा, और अभी FIFA क्लब वर्ल्ड कप जिसका आयोजन तो मोरक्को में हुआ था, जिसको जीता था स्पेनिश टीम रियल मैड्रिड ने, किसे हराया था? सऊदी अरब का अल हिलाल फुटबॉल क्लब को हराया था। वैसे सऊदी अरब का एक और फुटबॉल क्लब है, उसका नाम है अल नसार, उसके अभी प्लेयर बन गए हैं कौन? क्रिस्टियानो रोनाल्डो। सऊदी अरब की कैपिटल रियाद होती है, करेंसी है सऊदी रियाल। तो याद रखना ये सारे पॉइंट्स। बढ़ते हैं आगे।
चलिए फिर बताइए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ये कहाँ पे आदि महोत्सव का उद्घाटन करेंगे? तो आंसर होगा दिल्ली में। तो अभी 16 फरवरी को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दिल्ली के मेजर ध्यानचंद स्टेडियम में 15 दिवसीय आदि महोत्सव का उद्घाटन करेंगे। आपको बताया 2023 को बाजरे का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया गया। तो देश भर के आदिवासी कारीगरों को महोत्सव में बाजरे से बनने वाले व्यंजनों की विधि प्रदर्शित करने और बाजरा उत्पाद बेचने के लिए आमंत्रित किया गया है। तो याद रखना, आदि महोत्सव का आयोजन ये होगा दिल्ली में। अच्छा, तो यहाँ पे आपका ये Current Affairs का सेशन हो गया। अब अगर आप में से कोई इस वीडियो को वेरी फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो आपको बता दूं आगे हम क्या करने वाले हैं। अभी मैं आपको क्विक रिवीजन कराऊंगा कल के Current Affairs का, उसके बाद 2022 के टॉप 10 इंपॉर्टेंट Current Affairs का मैं आपको क्विक रिवीजन कराऊंगा। उसके बाद मैं आपका टेस्ट लूंगा। टेस्ट में आपके टोटल 10 क्वेश्चन आएंगे, जिसपे पहले टॉप 5 STATIC क्वेश्चन होंगे और फिर टॉप 5 साइंस के क्वेश्चन होंगे। और मैं आपको बता दूं वो क्वेश्चन वही होंगे जो आपके किसी न किसी गवर्नमेंट एग्जाम में पूछे गए हैं। इसलिए मैंने आपको कहा कि पहले आपका मैं टेस्ट लूंगा, फिर मैं उत्तर बताऊंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। तो कल आपसे पहला प्रश्न पूछा था विश्व रेडियो दिवस कब मनाते हैं, तो आंसर होगा 13 फरवरी को। फिर बताओ विश्व खुशहाली सूचकांक वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स 2023 में भारत कौन से स्थान पर रहा? 136 पे और टॉप पे फिनलैंड रहा। और जनवरी महीने के लिए men's player of the month किसे चुना गया? शुभमन गिल को। अब बताओ बांग्लादेश के नए राष्ट्रपति किसे चुना गया? तो आंसर होगा मोहम्मद शहाबुद्दीन को। अगला है साइप्रस देश के नए राष्ट्रपति कौन बने? तो आंसर होगा निकोस। और ये नाम हमने कैसे याद करा था? साइप्रस की कैपिटल याद रख लो, क्या है? निकोसिया, वहीं से इनका नाम याद आ जाएगा निकोस। अगला है राष्ट्रीय उत्पादकता दिवस मनाया 12 फरवरी को। और यूनेस्को शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया एंजेला मर्केल को, जर्मनी की पूर्व चांसलर है। अगला प्रश्न है अभी किसने रिकॉर्ड पांचवी बार क्लब विश्व कप जीता? तो आंसर होगा रियल मैड्रिड ने, ये मोरक्को में हुआ था। फिर हमारा अगला प्रश्न है अभी भारत संयुक्त रूप से किस देश में 12वें विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन करेगा? तो आंसर होगा फिजी देश में। अब 2022 के टॉप 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस ये रहे आपके सामने। तो पहला प्रश्न आपसे पूछ रहे हैं अभी हाल ही में किस भारतीय को फ्रांसीसी सरकार के द्वारा शेवेलियर पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा अरुणा साईराम को। अगला प्रश्न है अभी किस राज्य के मुख्यमंत्री ने मुख्यमंत्री लखपति दीदी योजना को शुरू किया? तो आंसर होगा उत्तराखंड। फिर अगला प्रश्न है अभी किस राज्य ने भारत की पहली महिला मुस्लिम शिक्षिका फातिमा शेख पर एक पाठ की शुरुआत की? तो आंसर होगा आंध्र प्रदेश। अगला प्रश्न है अभी नवंबर 2022 में भारत के पहले मतदाता रहे श्याम शरण नेगी का निधन हो गया, वे किस राज्य से थे? हिमाचल प्रदेश। अगला प्रश्न है अभी केंद्र सरकार ने उच्च शिक्षण संस्थानों के मूल्यांकन और मान्यता को मजबूत करने के लिए एक समिति का गठन किया है, इसके अध्यक्ष किसे बनाया गया? डॉक्टर के राधाकृष्णन को।
फिर अगला प्रश्न है, अभी किस राज्य के मुख्यमंत्री ने ई उपहार पोर्टल और मुख्यमंत्री डैशबोर्ड को लॉन्च किया? तो आंसर होगा हरियाणा। अगला प्रश्न है, विश्व सुनामी जागरूकता दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 5 नवंबर को। फिर अगला प्रश्न है, क्या है अगला प्रश्न कि अभी हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के नए अध्यक्ष कौन बने? इंपॉर्टेंट है, मोहम्मद तैयब इकराम। और अगला प्रश्न है, सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी 2022-23 का संस्करण किसने जीता? तो आंसर होगा मुंबई ने। और किसे हराया? तो आंसर होगा हिमाचल प्रदेश को। और अगला प्रश्न है कि दुनिया की पहली वैदिक घड़ी कहां पे स्थापित की जाएगी? तो आंसर होगा उज्जैन में। तो ये हमने 2022 के कुछ इंपॉर्टेंट 10 क्वेश्चन का भी रिवीजन कर लिया। तो इसमें पहला प्रश्न आपसे पूछ रहे हैं कि खजुराहो मंदिर का निर्माण किसने करवाया? तो आंसर होगा चंदेल शासकों ने। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति की क्षमादान की शक्तियों का उल्लेख है? तो आंसर होगा आर्टिकल 72। लेकिन अगर राज्यपाल की क्षमादान की शक्तियों की बात करोगे तो आर्टिकल 161 में है। और क्विज नहीं लगाते हो तो मैं आपको बता दूं, क्विज लगाने का फायदा यही है, वहां पे हर क्वेश्चन का, चाहे STATIC प्रश्न हो चाहे साइंस के प्रश्न हो, हर प्रश्न का आपको एक्सप्लेनेशन मिलेगा। अगर कोई प्रश्न है उससे संबंधित या उससे लिंक करके कोई पॉइंट मुझे बताना है तो वहां पे एक्सप्लेनेशन में मैंने डाल दिया। जैसे यहाँ पे हमने देखा तो आपको दो चीजें एक साथ याद रखने में आसानी रहेगी। राष्ट्रपति का किसमें है? 72 में है, और राज्यपाल की बात करोगे तो 161 में है। उसी तरह से साइंस का कोई प्रश्न है, अगर उसको कोई एक्सप्लेन करना हुआ कि ऐसा क्यों होता है, तो वो एक्सप्लेनेशन में आपको मिल जाएगा, ताकि समझने में आसानी रहती है। तो क्विज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। और क्विज वहां पे कहां पे मिलेगी? प्रीवियस ईयर वाले सेक्शन में, क्योंकि ये सारे प्रश्न मैं आपको जो करा रहा हूं साइंस के और STATIC वाले, ये प्रीवियस ईयर कहीं ना कहीं एग्जाम में पूछे गए हैं आपके, ये वही वाले मैं कंसिडर कर रहा हूं। तो क्विज में प्रीवियस ईयर वाले सेक्शन में जाना, STATIC में भी और साइंस वाले में भी, वहां मिलेंगे आपको एक्सप्लेनेशन। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान का अनुच्छेद 123 राष्ट्रपति को किसका अधिकार देता है? संसद के अवकाश के दौरान अध्यादेश की घोषणा करने का। और अगर राज्यपाल की बात करोगे तो अनुच्छेद 213 के तहत अध्यादेश वो जारी कर सकता है। देखो हो गया ना कोरिलेट करके याद करना, तो ये फायदा है इन चीजों से, क्योंकि सारा तो मैं यहाँ पे एक्सप्लेन नहीं करा सकता हूं आपको। अगला प्रश्न देखते हैं कि भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ किसको कहते हैं? तो आंसर होगा स्ट्राम्बोली को। अगला प्रश्न है, भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी बैरन द्वीप कहां पर है? अंडमान निकोबार में है। अब टॉप 5 साइंस के प्रश्न देखते हैं। तो पहला प्रश्न है, सिगरेट लाइटर जो होता है उसमें कौन सी गैस का उपयोग किया जाता है? तो आंसर होगा ब्यूटेन, या तो ब्यूटेन हो जाएगी या दोनों का मिक्सचर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि आर्टिफिशियल रेनिंग यानी कि कृत्रिम वर्षा और क्लाउड सीडिंग के लिए सबसे अधिक इस्तेमाल किया जाने वाला रसायन केमिकल कौन सा है? तो आंसर होगा सिल्वर आयोडाइड। अगला प्रश्न है कि खट्टे दूध में कौन सा एसिड उपस्थित होता है? तो आंसर होगा लैक्टिक एसिड। बाकी कुछ टेबल मैंने यहाँ लगा दी है, तो आप इनको भी रीड कर सकते हैं वीडियो को पॉज करके। जैसे कि सिरका हमने पढ़ा था एसिटिक एसिड होता है, नारंगी यानी कि जितने खट्टे फल हैं सिट्रिक एसिड होता है, इमली में टार्ट्रिक होता है, टमाटर में ऑक्सैलिक होता है। अगला प्रश्न है, जो वॉशिंग सोडा है उसका रासायनिक नाम केमिकल नेम पूछ रहे हैं, तो आंसर होगा सोडियम कार्बोनेट। बाकी यहाँ पे देख सकते हो कुछ लिस्ट मैंने यहाँ पे भी लगा दी है, इनका भी आप चाहो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो, क्योंकि इस तरह के प्रश्न आते हैं एग्जाम में, इसीलिए मैंने यहाँ पे लगा दिया। अगला प्रश्न देखते हैं कि किस यौगिक को कास्टिक सोडा के रूप में जाना जाता है, तो आंसर होगा NaOH। अब कल का होमवर्क प्रश्न देखते हैं और सेशन एंड करते हैं।
तो कल के वीडियो में आपसे पूछा था देश का सबसे गहराई में मेट्रो स्टेशन कहाँ बनाया गया, तो आंसर होगा पुणे में। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया है। और हाँ, 14 फरवरी के daily current affairs क्विज के रिजल्ट हमारे पास आ चुके हैं। इसमें टॉप फाइव स्टूडेंट्स की बात करें तो टॉप किया है सेजल देसाई ने, कॉन्ग्रेचुलेशन सेजल। उसके बाद कर्मी है, अवधेश है, जगत नारायण है और आकाश प्रकाश है। आप सभी को कॉन्ग्रेचुलेशन। बाकी आप सभी से कहना चाहूंगा कि आप क्विज जरूर लगाया करें ताकि आपका क्वेश्चन का रिवीजन होता रहे। ये जो हम प्रश्न पढ़ रहे हैं इनका तो क्विज मिलेगा ही सही, साथ में पांच छह क्वेश्चन में इसमें पुराने वाले भी तो ऐड कर रहा हूं आप ही के रिवीजन के लिए, ये एक्स्ट्रा मेहनत मैं कर रहा हूं। तो क्विज आप जरूर लगाएं और सेशन को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना और शेयर भी कर देना। अब ये रहा आज का आपका होमवर्क प्रश्न।